हेलो एवरीवन, मैं पूजा स्वागत करती हूं आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel The Exam Tutor में। फ्रेंड्स, SSC MTS की GK GS की previous year question की सीरीज़ में ये हमारी फोर्थ video है। इससे पहले तीन क्वेश्चन papers की वीडियोस मैं अपलोड कर चुकी हूँ, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और इन सारी वीडियोस की पीडीएफ आपको हमारे telegram channel The Exam Tutor पर मिल जाएगी। telegram channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्ट वहां से जाकर telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं या फिर यहां से स्कैन करके भी आप telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज के इस video में हम करने वाले हैं 2022 का फिफ्थ जुलाई का शिफ्ट वन का पेपर। तो चलिए बिना देरी करते हुए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन पेपर की ओर, जिसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, Which of the following states of India will host the 2023 men's hockey world cup? Bharat का निम्नलिखित में से कौन सा राज्य 2023 पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी करेगा? तो देखिए 2023 पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी की गई थी ओडिशा राज्य के द्वारा। ओडिशा के भुवनेश्वर में कलिंगा स्टेडियम और राउरकेला के बिरसा मुंडा इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम में जो है पंद्रहवें मेंस हॉकी वर्ल्ड कप का आयोजन किया गया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा option B Odisha. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Who among the following personalities known by the affectionate moniker Nightingale of India passed away in February 2022? स्नेही उपनाम नाइटिंगेल ऑफ इंडिया से मशहूर निम्नलिखित व्यक्तित्वों में से किसका फरवरी 2022 में निधन हो गया था? तो देखिए नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था लता मंगेशकर को, और लता मंगेशकर का निधन हो गया था 6 फरवरी 2022 में। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा option A Lata Mangeshkar. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Shiv Kumar Sharma is associated with which instrument? Shiv Kumar Sharma किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो शिव कुमार शर्मा जो है ये संबंधित हैं संतूर से। आंसर हो जाएगा हमारा option B santoor. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in which state of India is Konark dance festival celebrated? Konark नृत्य महोत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो देखिए कोणार्क नृत्य महोत्सव जो है ये मनाया जाता है उड़ीसा राज्य में। किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है उड़ीसा राज्य में। आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following states has two houses in its state legislature? निम्नलिखित में से किस राज्य की विधानमंडल में दो सदन हैं? तो देखिए भारत देश में छह राज्य ऐसे हैं जिसकी विधानमंडल में दो सदन हैं। वो छह राज्य कौन-कौन से हैं उनको देख लेते हैं। तो आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश की विधानमंडल में दो सदन हैं। उत्तर प्रदेश, बिहार, बिहार, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटक हो गया, कर्नाटक और तेलंगाना, तेलंगाना। ये छह राज्य ऐसे हैं जिनकी विधानमंडल में जो है दो सदन हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा option B Maharashtra. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is the only large river in the Indian desert. निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय रेगिस्तान की एकमात्र बड़ी नदी है? तो लूनी नदी जो है ये भारतीय रेगिस्तान की एकमात्र बड़ी नदी है। तो आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which country won the 2018 FIH Men's Hockey World Cup? FIH stands for International Hockey Federation. 2018 का FIH पुरुष हॉकी विश्व कप किस देश ने जीता है? तो 2018 का FIH पुरुष हॉकी विश्व कप जीता है बेल्जियम देश ने। आंसर हो जाएगा हमारा option A Belgium. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Who is the author of the book Modi government new surge of communalism? Modi सरकार न्यू सर्ज ऑफ कम्युनलिज्म पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए मोदी सरकार न्यू सर्ज ऑफ कम्युनलिज्म ये पुस्तक लिखी गई है सीताराम येचुरी के द्वारा। आंसर हो जाएगा हमारा option C Sitaram Yechury. Next question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Aihole was the capital of the dash. Aihole किसकी राजधानी थी? तो ऐहोल जो है ये चालुक्यों की राजधानी थी और दक्षिण भारत में ये व्यापार का प्रमुख केंद्र था। याद रखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा option A Chalukya. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Who among the following devise the policy doctrine of lapse. निम्नलिखित में से किसने व्यपगत का सिद्धांत नीति तैयार की थी? तो देखिए व्यपगत का सिद्धांत नीति तैयार की गई थी लॉर्ड डलहौजी के द्वारा। लॉर्ड डलहौजी जो है ये 1848 से 1856 तक जो है इन्होंने गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के रूप में कार्य किया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा option A Lord Dalhousie. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Tankeswar Hazarika Borbayan received the Sangeet Natak Akademi Award for the year 2018 for his contribution to which classical dance of India. Tankeswar Hazarika Borbayan को भारत के किस शास्त्रीय नृत्य में उनके योगदान के लिए वर्ष 2018 का संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार मिला है? तो देखिए टंका, टंकेश्वर हजारिका बोरबयान जो है ये संबंधित है सत्रिया नृत्य से, और सत्रिया नृत्य में उनके योगदान के लिए उन्हें 2018 में जो है संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। सत्रिया नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो ये असम राज्य से संबंधित है। एग्जाम में पूछ लिया जाता है तो ये भी याद रखिएगा। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी सत्रिया नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which department of the government of India launched one health pilot project in April 2022? Bharat सरकार के किस विभाग ने अप्रैल 2022 में one health pilot project launch किया? तो देखिए अप्रैल 2022 में one health pilot project launch किया गया था पशुपालन एवं डेयरी विभाग के द्वारा, यानी कि department of animal husbandry and dairying के द्वारा जो है one health pilot project launch किया गया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is an example of artificial ecosystem? निम्नलिखित में से कौन सा कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र का एक उदाहरण है? तो देखिए कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र वो होते हैं जो मैन मेड होते हैं, यानी कि जिनको, अ, अ, मैन के द्वारा बनाया जाता है, और जो नेचुरल होते हैं यानी कि जो नेचुरली ग्रो करते हैं, नेचुरली डेवलप होते हैं, उनको कहा जाता है नेचुरल इकोसिस्टम। तो इसमें कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण पूछा है, तो बगीचा या गार्डन जो है ये कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है। फॉरेस्ट जो है ये नेचुरल इकोसिस्टम होते हैं, लेक भी नेचुरल इकोसिस्टम होते हैं और पॉन्ड जो है ये भी नेचुरल इकोसिस्टम का एग्जाम्पल है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए बगीचा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following substances is in is insoluble in water? निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ पानी में अघुलनशील है? तो देखिए नमक जो है ये भी आसानी से घुल जाता है पानी में, शुगर भी आसानी से घुल जाती है पानी में, लेकिन चॉक पाउडर जो है ये पानी में नहीं घुल पाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा option C chalk powder. Milk तो आसानी से घुल ही जाता है पानी में, क्योंकि जो मिल्क मैन होते हैं वो, अ, दूध में जो है पानी को मिलाने का काम करते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा option C chalk powder. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how many fundamental duties of Indian citizens are there in the Indian constitution as of March 2022? मार्च 2022 तक भारतीय संविधान में भारतीय नागरिकों के कितने मौलिक कर्तव्य हैं? तो देखिए भारतीय संविधान में भारतीय नागरिकों के लिए मौलिक कर्तव्य हैं 11। कितने मौलिक कर्तव्य हैं? तो ये हैं 11। जब हमारा मूल संविधान बना था तो मूल संविधान में जो है मौलिक कर्तव्य नहीं थे। इनको स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों के आधार पर 1976 में जो है एक बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ और इस बयालीसवें संविधान संशोधन में जो है जो हमारे मौलिक कर्तव्य थे उनको हमारे भारतीय संविधान में ऐड किया गया था। और पार्ट कौन से पार्ट में ऐड किया गया था? तो पार्ट फोर्थ ए में जो है इनको ऐड किया गया था। शुरू में इनकी संख्या 10 थी, लेकिन बाद में जो है 2002 में एक और संविधान संशोधन हुआ, छियासीवां संविधान संशोधन। छियासीवें संविधान संशोधन में जो है इनकी संख्या 10 से 11 कर दी गई। तो अभी हमारे संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं? तो हमारे मौलिक कर्तव्य हैं 11। और मौलिक कर्तव्यों को किस देश के संविधान से लिया गया है? तो इसे लिया गया है रसिया के संविधान से, ये भी याद रखिएगा। और जो हमारे मूल अधिकार हैं उनको किसके, किस देश के संविधान से लिया गया है? तो उनको लिया गया है यूएसए के संविधान से। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, at which Buddhist site of India did Gautam Buddha first preach the Dharma? Gautam Buddha ने भारत के किस बौद्ध स्थल पर सबसे पहले धर्म का प्रचार किया था? तो देखिए सारनाथ एक बौद्ध स्थल है जहां पर गौतम बुद्ध ने सबसे पहले धर्म का प्रचार किया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा option D Sarnath. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the treaty of Lahore was signed in 1846 between the British Empire and dash. 1846 में ब्रिटिश साम्राज्य और किसके बीच लाहौर की संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे? तो देखिए जो हमारी लाहौर की संधि है ये कब हुई थी हस्ताक्षरित? तो नौ मार्च, 9 मार्च 1846 में जो है ये हस्ताक्षरित की गई थी। और ये किस किस के बीच हस्ताक्षरित की गई थी? तो ब्रिटिश सरकार और महाराजा दिलीप सिंह के बीच जो है इसको हस्ताक्षरित किया गया था। और ये जो संधि है ये प्रथम आंग्ल सिख युद्ध का परिणाम थी और इस युद्ध में जो है अंग्रेजों की या ब्रिटिश सरकार की जीत हुई थी। तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा option D Maharaja Dilip Singh. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Antyodaya Anna Yojana was launched by the government of government to fight dash. Antyodaya Anna Yojana सरकार द्वारा किससे लड़ने के लिए शुरू की गई थी? तो अंत्योदय अन्न योजना जो है ये गरीबी से लड़ने के लिए जो है इसको शुरू किया गया था। और ये योजना कब शुरू की गई थी? तो 25 दिसंबर 2000 में जो है इसको शुरू किया गया था। और किसने शुरू किया था? तो अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा जो है इस स्कीम की शुरुआत की गई थी। और इसमें बहुत ही कम दामों पर जो है चावल और गेहूं, अ, जो गरीबी रेखा के नीचे लोग आते हैं उनको प्रदान किया जाता है। तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी गरीबी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the sex ratio of India as per census 2011? जनगणना 2011 के अनुसार भारत का लिंगानुपात क्या है? तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का लिंगानुपात है प्रति 1000 पुरुषों पर उन-, 940 महिलाएं, 940 फीमेल्स पर 100 मेल्स। आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Sam talks about an example of an igneous rock, which of the following can it be? Sam एक आग्नेय चट्टान के उदाहरण के बारे में बात करता है, यह निम्नलिखित में से कौन सा हो सकता है? तो देखिए आग्नेय चट्टानों के कुछ उदाहरण हैं जो कि एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, मैं उनको आपको एक बार बता देती हूँ। तो देखिए बेसाल्ट, बेसाल्ट जो है ये आग्नेय चट्टानों का उदाहरण है। ग्रेनाइट जो है ये भी आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। गैब्रो, गैब्रो जो है ये भी आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। और डायोटाइट, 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 पेगमाटाइट, पेगमाटाइट और पेरिडोटाइट, इधर लिख देती हूँ पेरिडोटाइट जो है ये आग्नेय चट्टानों के उदाहरण हैं। इनको आप याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। Basalt, granite, gabbro, biotite, pegmatite और पेरिडोटाइट। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा बेसाल्ट। बेसाल्ट जो है ये एक आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the financial year in the Indian economy runs from. भारतीय अर्थव्यवस्था में वित्तीय वर्ष कब से कब तक चलता है? तो हम सभी जानते हैं कि जो हमारा वित्तीय वर्ष है ये कब से कब तक चलता है, तो 1 अप्रैल से 31 मार्च तक जो है हमारी भारतीय अर्थव्यवस्था में वित्तीय वर्ष चलता है। तो आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा which of the following is the state of origin of the Odissi dance form. निम्नलिखित में से कौन सी ओडिसी नृत्य शैली की उत्पत्ति की स्थिति है? तो देखिए ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि ओडिसी नृत्य शैली किस राज्य से उत्पन्न हुई है, तो इसका आंसर हो जाएगा ओडिशा राज्य। ओडिसी नृत्य शैली किस राज्य से उत्पन्न हुई है? तो ये हुई है ओडिशा राज्य से। आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा which of the following trains of India is the fastest as per trial runs as of April 2022? अप्रैल 2022 तक भारत की निम्नलिखित में से कौन सी ट्रेन सबसे तेज है? तो देखिए अप्रैल 2022 तक भारत की सबसे तेज ट्रेन कौन सी है? तो ये है वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन 18। और इसको किसके द्वारा बनाया गया है? तो इसको जो है मेक इन इंडिया पहल के तहत चेन्नई के integral, integral, integral coach factory, coach factory के द्वारा जो है इसको निर्मित किया गया है। अब इंटीग्रल कोच फैक्ट्री की बात आती है तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 2 अक्टूबर 1955 में जो है इसकी स्थापना की गई थी। एग्जाम में पूछ लिया जाता है तो आप याद रखिएगा। और जो ये वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन है तो परीक्षण के दौरान इसकी मैक्सिमम स्पीड भी कई बार पूछ ली जाती है, तो याद रखिएगा इसकी स्पीड कितनी है, 180 किलोमीटर प्रति घंटा की जो है परीक्षण के दौरान इसकी स्पीड थी, मैक्सिमम स्पीड। तो आंसर हो जाएगा हमारा option A, Vande Bharat express train 18। Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा Ghiyasuddin Balban ruler of the slave dynasty took up the title of dash. गुलाम वंश के शासक गयासुद्दीन बलबन ने किसकी उपाधि धारण की थी? तो देखिए गुलाम वंश का शासक था गयासुद्दीन बलबन, इसने किसकी उपाधि धारण की थी? तो जिल्ले इलाही यानी कि शैडो ऑफ गॉड, जिल्ले इलाही की उपाधि धारण की गई थी गयासुद्दीन बलबन के द्वारा। और गयासुद्दीन बलबन ने जो है 1256 से 1286 ईस्वी तक जो है गुलाम वंश पर शासन किया था। तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, जिल्ले इलाही। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा What is the chemical formula of baking soda? Baking soda का रासायनिक सूत्र क्या है? तो देखिए रासायनिक सूत्र होता है बेकिंग सोडा का N A H C O three या सोडियम बाइकार्बोनेट भी इसको कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा option A N A H C O three. So friends, ये हमारे 25 क्वेश्चंस यहीं कंप्लीट होते हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और ये वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चन पेपर के साथ। तब तक के लिए wish you all the best, take care and thank you.